हाँ जी, तो भाई iPhone 16, 16 plus, 16 Pro and 16 Pro Max finally launch हो गए हैं और आज के इस video के अंदर मैं आप सभी को iPhone 16 और iPhone 16 Pro के कुछ ऐसे फीचर्स बताने वाला हूँ जो मुझे पर्सनल लेवल पे बेस्ट लगे हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, video की ओर बढ़ते हैं। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो पहले सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आप सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं कर रहे हो। अब video स्टार्ट करते हैं। तो भाई स्टार्ट करते हैं एक नए एडिशन से जो इस बार iPhone 16 के अंदर आपको मिलने वाला है, और वो है एक फिजिकल बटन। वैसे iPhone 16 सीरीज के अब हर डिवाइस के अंदर आपको एक्शन बटन मिलने वाला है। अब बात मैं एक्शन बटन की नहीं कर रहा था, जो नया एडिशन यहाँ पे iPhone 16 के अंदर हुआ है वो है camera control बटन। अब आप इसे camera control बटन बोलो या फिर कैप्चर बटन बोलो या फिर शटर बटन बोलो, आपको जो नाम देना है आप दे सकते हो। वैसे Apple ने camera control बोला है। अब कुछ टाइम पहले मैंने iPhone 16 के लीक्स के ऊपर एक video बनाया था, जिसके अंदर मैंने बताया था कि iPhone 16 के अंदर you know physical button एक और आ सकता है जो कैमरा से रिलेटेड हो, और एज इट इज़ वैसे ही हुआ, उसी पोजीशन पे आ गया है। तो ये बटन मल्टीपल फंक्शनैलिटी के साथ आता है, जैसे कि आप बटन टैप करके कैमरा डायरेक्टली ओपन कर सकते हो और जैसे क्लिक करोगे पिक्चर क्लिक हो जाएगा। प्रेस एंड होल्ड अगर आप करके रखते हो तो video रिकॉर्ड होगा। इसके अलावा यहाँ पे ये पर्टिकुलर बटन जो है प्रेशर सेंसिटिव है, तो अगर आप हाफ प्रेस करते हो कुछ करते हो तो वो फोकस करेगा, और अगर आप लाइट प्रेस करते हो तो जो कंट्रोल्स है कैमरा के जो टूल्स है वो आप कंट्रोल कर सकते हो। हालांकि आप आपके हिसाब से वहाँ पे you know swipe कर सकते हो, तो ये जेस्चर्स आप कर सकते हो उस बटन के साथ। तो अलग-अलग फंक्शनैलिटी जो है यहाँ पे परफॉर्म होगी, और आप दो बार लाइटली प्रेस करते हो तो और टूल्स को जो है आप एक्सेस कर सकते हो। तो हाँ भाई, ये नया डेडिकेटेड कैमरा बटन है जो आप आपके हिसाब से यूज़ कर पाओगे, और आपके जो video लेने का तरीका है या फिर फोटो लेने का तरीका है कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा अगर आप 16 या 16 का 16 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन बाय करते हो, क्योंकि हर फ़ोन के अंदर आपको ये बटन मिलने वाला है। अब भाई कैमरा की बात चली रही है तो एक और चीज़ यहाँ पे इस इवेंट के अंदर शोकेस की गई जो थी विजुअल इंटेलिजेंस। आप गूगल लेंस भी इसे एक तरीके से बोल सकते हो। अब आपको जो भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए आप कैप्चर बटन से जो है उसे क्लिक कर लीजिए और उसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अगर आप होटल का फोटो खींचते हो तो उसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, उसकी रेटिंग्स क्या है और बाकी सारी डिटेल्स आपको वहाँ पे मिल जाएगी। किसी इवेंट के बारे में आपको डिटेल्स चाहिए, आपने किसी फ्लायर का इमेज यहाँ पे क्लिक किया है तो उसके रिलेटेड डिटेल्स आपको मिल जाएगा, जिसे Apple यहाँ पे विजुअल इंटेलिजेंस बोल रहा है। तो ये मल्टीपल चीज़ों में काम आ सकता है। आप, आपने कुत्ते का फोटो निकाला, वो किस ब्रीड का है या फिर उसकी ब्रीड क्या है, इन शॉर्ट आपको चीज़ों के बारे में डिटेल्स चाहिए तो बस फोटो क्लिक कीजिए और विजुअल, विजुअल इंटेलिजेंस के थ्रू जो है आपको डिटेल्स मिल जाएगी। तो ये भी एक एडिशनल फीचर है जो इस बार iPhone 16 के अंदर आपको मिलने वाला है, सारे फ़ोन के अंदर मिल जाएगा। तो हाँ भाई, ये था दूसरा फीचर जो मुझे अच्छा लगा है iPhone 16 और 16 Pro के अंदर। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट चीज़ मुझे बेस्ट लगी है iPhone 16 सीरीज़ के अंदर वो है आपको दो नए चिपसेट यहाँ पे देखने मिल जाते हैं। अब 16 और 16 प्लस के अंदर आपको ए एटीन बायोनिक चिपसेट मिलेगी और 16 Pro and Pro Max के अंदर आपको ए एटीन Pro ये चिपसेट देखने मिल जाएगी। अब ये दोनों भी chipset second generation three nanometer architecture पे बेस्ड है, तो पावर एफिशिएंट रहने वाले हैं और पावरफुल भी रहने वाले हैं in comparison to last generation. अब iPhone 15 की स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर ए सिक्सटीन चिपसेट मिलती थी, उस हिसाब से iPhone 16 के अंदर दो जनरेशन का गैप है, तो एडवांस चिपसेट आपको मिलने वाले हैं। और ये चिपसेट आने का रीज़न ये है क्योंकि Apple intelligence यहाँ पे है, तो Apple intelligence ऑन डिवाइस अच्छे से काम कर सके 16 सीरीज पे, इसलिए ये दो चिपसेट यहाँ पे Apple ने इंट्रोड्यूस कराई है। तो हाँ, ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको अच्छा यहाँ पे मिलने वाला है in comparison to last generation, और ट्रिपल ए गेमिंग टाइटल्स भी आप अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। ओवरऑल gaming experience भी आपको इन सारे फोन्स के अंदर, 16 सीरीज वाले सारे फोन्स के अंदर अच्छा देखने मिल जाएगा। अब भाई Apple intelligence की बात निकली है तो इस पॉइंट को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? तो हाँ भाई, नेक्स्ट चीज़ ये है कि Apple intelligence 16 सीरीज के हर फोन के ऊपर आपको देखने मिल जाएंगे, 16, 16 प्लस, 16 Pro और 16 Pro Max के ऊपर, तो चारों डिवाइसेस में आपको मिल जाएंगे। तो ऑन डिवाइस ये चीज़ परफॉर्म होगी तो अच्छी चीज़ है कि एआई फीचर्स आप यूज़ कर पाओगे। और जो चीज़ ऑन डिवाइस पॉसिबल नहीं है उसके लिए आपकी you know permission की ज़रूरत होगी, तो वो प्राइवेट क्लाउड कंप्यूट जो है उसके ऊपर रिक्वेस्ट भेजी जाएगी और वहाँ से चीज़ें जो है आपके लिए निकाल के दे देगा Apple intelligence बेसिकली। तो ये चैट जीपीटी का इंटीग्रेशन भी कुछ you know उसी तरीके से रहने वाला है। तो हाँ, Apple intelligence इन शॉर्ट उसके जो भी सारे फीचर है, चाहे वो स्मार्टर सीरी हो, राइटिंग टूल हो, इमेज जनरेशन हो, वो सारी चीज़ें आपको 16 सीरीज के अंदर मिल जाएगी। अब दोस्तों एआई के नए नए फीचर्स तो आ गए, अब photos और वीडियोस के भी कुछ नए फीचर्स आपको देखने मिल जाएंगे। सबसे पहले तो photos ऐप के अंदर आपको क्लीनअप वाला भी फीचर मिलने वाला है, तो बैकग्राउंड में कुछ खराब होगा तो वो आप सिलेक्ट करके निकाल सकते हो, तो वो एआई वाला फीचर भी आ गया है। हाँ, फोटोग्राफिक स्टाइल नया फीचर आपको देखने मिल जाएगा, अलग अलग डिफरेंट फिल्टर्स आप बोल सकते हो या फिर अलग अलग फोटोग्राफिक स्टाइल्स यहाँ पे आपको देखने मिल जाएंगे। और ये camera control वाले बटन के साथ भी आप ऑन the go check कर सकते हो कि भाई किस फिल्टर में या किस फोटोग्राफिक स्टाइल में मुझे पिक्चर क्लिक करना है। तो फोटोग्राफिक स्टाइल आ गए हैं, ये था फोटो से रिलेटेड। अब बात करो अगर video की, तो अब आप 4K at 120 FPS shoot कर सकते हो अगर आप 16 Pro और 16 Pro Max use करते हो तो। नॉन प्रो वाले वेरिएंट में ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, वहाँ पे आप 4K at 60 FPS तक मैक्सिमम शूट कर पाओगे। लेकिन डॉल्बी विजन के अंदर आप 4K at 120 FPS shoot कर सकते हो, ये बड़ी चीज़ है। और ये सेम चीज़ आप प्रो रेज में भी शूट कर सकते हो, यानी कि लॉग वाले मोड में भी शूट कर पाओगे। लेकिन 120 FPS तक शूट करने के लिए आपको एक्सटर्नल ड्राइव कनेक्ट करना पड़ेगा। तो video को लेके ये एक अपडेट है जो कि काफ़ी सही है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर मैं बताने वाला हूँ वो 16 Pro and 16 Pro Max के अंदर रहने वाला है। अब ये फीचर है ऑडियो से रिलेटेड। अब देखो भाई, ऑडियो मिक्स करके आपको एक फीचर मिलने वाला है। अब वो एक्सप्लेन करने से पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि चार स्टूडियो क्वालिटी माइक्रोफोन आपको ये प्रो वाले वेरिएंट में मिलने वाले हैं, जिसकी मदद से आप स्पेशल ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। अब जब ये स्पेशल ऑडियो आप रिकॉर्ड करोगे तो मिक्सिंग भी तो करोगे भाई, तो जब भी आप मिक्सिंग करोगे तो ऑडियो मिक्स के अंदर आप डिफरेंट स्टाइल चूज कर सकते हो। आपको सिनेमैटिक स्टाइल में ऑडियो मिक्सिंग चाहिए या फिर स्टूडियो स्टाइल में आपको ऑडियो मिक्सिंग चाहिए, तो काफ़ी सही तरीके से ये मिक्सिंग का ऑप्शन आपको दे देता है। और ये एक you know next level लगता है मुझे एडिटिंग के मामले में फ़ोन के ऊपर कि आपको ऑडियो मिक्सिंग का भी ऑप्शन फ़ोन के ऊपर ही मिल रहा है। अब आप स्पेशल ऑडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हो, उसी तरीके से एडिट भी कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट चीज़ मुझे सबसे अच्छी लगी है पूरे इवेंट के अंदर वो है आईफोन का प्राइस। और शॉकिंगली इस बार आईफोन का प्राइस बढ़ा नहीं है। सबसे पहले तो जो नॉन प्रो वेरिएंट है उनके प्राइस सेम है जो last year non pro variant के प्राइस थे। तो बेस वेरिएंट अगर मैं बात करूँ iPhone 16 का तो वो सेवेंटी नाइन नाइन हंड्रेड में है जो लास्ट ईयर आईफोन 15 के बेस वेरिएंट का था। तो सिमिलर प्राइस है, स्क्रीन के ऊपर मैं आपको प्राइस दे दूंगा, आप चेक कर लेना। नेक्स्ट चीज़ सबसे शॉकिंग वाली ये है कि जो प्रो वेरिएंट है उनमें यहाँ पे प्राइस बढ़ा नहीं है इस बार, उल्टा कम हो गया है। तो 15,000 का डिफरेंस आपको देखने मिल जाएगा। तो जो iPhone 16 Pro का बेस वेरिएंट है वो आपको one lakh nineteen thousand nine hundred में मिलेगा, जो पिछले साल के प्रो वेरिएंट से 15,000 सस्ता है। और जैसे जैसे आप वेरिएंट बढ़ाओगे तो हर वेरिएंट में आपको 15,000 का डिफरेंस यहाँ पे मिल जाएगा। तो हाँ भाई, इस बार मुझे आईफोन की प्राइसिंग अच्छी लगी है। हालांकि आईफोन इंडिया में मैन्युफैक्चर होने वाला है, ये भी बड़ा फैक्टर हो सकता है जिसकी वजह से प्राइस कम है, लेकिन हाँ एटलीस्ट इस बार प्राइस बढ़ा नहीं है, कम ही हुआ है, तो अच्छी चीज़ है। तो भाई यही सारी चीज़ें हैं जो मुझे इस बार 16 सीरीज़ के अंदर अच्छी लगी है। आपको क्या क्या चीज़ें अच्छी लगी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। वैसे ये video अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Thank you.